लास्ट क्लास के अंदर हमने eps यानी Earning per share का एक अकाउंटिंग स्टैंडर्ड स्टार्ट किया था, जिसमें से एग्जाम में क्वेश्चन पूछा ही जाना था। तो इसका सबसे पहले हमने ये देख लिया था कि eps कैसे निकाला जाता है, इसके डिफरेंट डिफरेंट टाइप्स, और इसके अंदर मेन काम पता है क्या था, आपने पूरे अगर सवाल किए हो तो मेजर वर्क अगर आपको याद हो और ध्यान दो तो वेटेड, सिर्फ इसके अंदर क्या था, वेटेड को निकालना, ठीक है ना, मेन काम वेटेड। अब वेटेड को अलग-अलग तरीके से, पहले एक सिंपल केस बता दिया। वेटेड का मतलब होता है जितने साल तक इक्विटी शेयर कंपनी ने इस्तेमाल किया है उतने मंथ का कर दो बस आप, सिंपल सी बात है। दूसरा केस हमने किया जहां पे आपका बीच में शेयर इशू हो जाता है। फिर हमने क्या देखा था सर, बाय बैक वगैरह देखा था, <coughs> बोनस शेयर देखा था। बोनस शेयर के अंदर एक खास बात थी, क्या खास बात था बोनस शेयर के अंदर, कि बोनस शेयर ना स्टार्टिंग से ही माना जाएगा इशू, जिस दिन से ओरिजिनल शेयर पे बोनस दिया जाएगा उस दिन से होगा। इसके बाद बाय बैक देखा था, बाय बैक को नॉर्मल हमने ट्रीट किया। इसके बाद हमने बाय बैक के बाद राइट इशू भी देखा, जो कि सबसे इंपॉर्टेंट बताया था मैंने, राइट इशू कुछ क्वेश्चंस करने के बाद। ये था हमारा नॉर्मल क्वेश्चन, ये राइट इशू था शायद, है ना, हाँ ये राइट इशू का एग्जाम्पल। इसके बाद एक सवाल भी हमने कर लिया था, ऑल्दो लास्ट टॉपिक रहता था हमारा डाइल्यूटेड, क्योंकि आप चैप्टर को देखेंगे ना स्टार्टिंग में तो मैंने बोला था इस चैप्टर को दो पार्ट में बांटा है, एक बेसिक Earning एक डाइल्यूटेड। तो बेसिक Earning में राइट इशू था और डाइल्यूटेड। हाँ, इसके अंदर मैंने कहा था दो टॉपिक रह गए हैं। टॉपिक बेसिकली है ना एक amalgamation nature, nature, nature of merger और एक अमलगमेशन नेचर ऑफ परचेज, ठीक है। चलिए सर हम पहले डाइल्यूटेड को समझ लेते हैं कि डाइल्यूटेड है क्या, उसके अकॉर्डिंग चलेंगे। चलिए डाइल्यूटेड इक्विटी शेयर समझिएगा, बहुत बेसिक सा है, सिंपल सा पॉइंट है। डाइल्यूट का मतलब होता है बांटना। कई बार कंपनी, जैसे मान लो, ध्यान देना बहुत सिंपल है, एक्स वाई जेड लिमिटेड ने क्या कर रखा है, सपोज 1000 या 10,000 equity share capital at the rate 10 rupees each, और कंपनी का प्रॉफिट है, प्रॉफिट that is मान लेते हैं कि 10 लाख रुपए।
दस लाख का प्रॉफिट है। अगर मैं आपसे ईपीएस यहाँ पे पूछूं तो आप बड़ा बेसिक तरीके से बता दोगे, क्योंकि शेयर्स का कोई डेट नहीं है तो शुरू से मान लोगे, और एक लाख तो यहाँ पे भी एक लाख आ जाएगा और डिवाइड एक, तो ईपीएस निकाल दोगे पर शेयर का कितने रुपए, एक रुपए। अगर मैं इसके अंदर बोनस बोलूं तो बोनस के तरीके से सारी चीजें कर दोगे, अगर बायबैक तो बायबैक के तरीके से कर दोगे। इसके अंदर मैंने ये पॉइंट्स तो बताई ही आपको, एक और पॉइंट ऐड ऑन कर दिया कि मेरे पास टेन परसेंट डिबेंचर है और ये रुपीस सपोज करो एक लाख का है, दैट इज कन्वर्टेबल। अब सबसे पहले आपको समझना होगा sir what is this converter, convertible क्या होता है। कन्वर्टेबल आपने रिडेम्पशन ऑफ प्रेफरेंस शेयर अगर या किया हो या डिबेंचर वाले टॉपिक में कन्वर्जन का टॉपिक किया था, तो कन्वर्जन का मतलब क्या होता है, वो आगे चल के कन्वर्ट हो जाएगा, उसी कन्वर्जन को ही हम बोलते हैं कन्वर्टेबल। इसका मतलब सर कन्वर्टेबल इनटू, और आगे क्लियरिटी दे देता हूं, इक्विटी शेयर। इसका मतलब सर इन फ्यूचर में ये इक्विटी बन जाएगा, अभी नहीं बनेगा। कब बन जाएगा सर ये? इन फ्यूचर के अंदर ये बात पक्का है कि ये क्या बन जाएगा, <coughs> इक्विटी बन जाएगा। यानी ये बात तय है कि इन फ्यूचर में ये क्या बनने वाला है सर, इक्विटी बनने वाला है। तो जो हम ईपीएस निकालेंगे ना वो प्रेजेंट के हिसाब से नहीं निकालेंगे, फ्यूचर में जो इक्विटी बनेगा उसको भी इक्विटी मान के ही निकालेंगे, ठीक है ना। तो अब जो वेटेड निकलेगा ना, ये फ्यूचर में इक्विटी कन्वर्ट हो जाएगा। कितने वाला कन्वर्ट होगा, चलो ये भी लिख देता हूं, एट टेन रुपीज ईच, दस रुपए का एक शेयर में कन्वर्ट हो जाना है। तो आपको अच्छे से पता चल जाएगा सर प्रेजेंट में हमारे पास नंबर ऑफ इक्विटी कितने हैं, दस हजार। फ्यूचर में इक्विटी कितने हैं, अगर हम निकालें प्रेजेंट में दस हजार है और फ्यूचर में एक लाख रुपए का दस वाला इक्विटी बनना है, तो ये भी कितना बनेगा, दस हजार। यानी टोटल नंबर ऑफ इक्विटी कितने बन जाएंगे, बीस हजार। अगर मैं आपसे इस सवाल में सिर्फ पूछूं कि आप बताइए वेटेड एवरेज इक्विटी शेयर, तो आपका जवाब होगा सर दस हजार पुराना था जो कि पूरे साल चला, और अब प्लस ये भी कितने नंबर, पहले आप ये समझ पा रहे हैं कि ये भी कितने नंबर बनने वाला है, ये भी बनने वाला है कितने नंबर, दस हजार। कैसे आया सर दस हजार?
दस हजार कैसे आएगा बताओ सर? सर दस हजार ये आएगा हमारा एक लाख डिवाइडेड बाय दस का एक शेयर है तो डिवाइडेड बाय टेन, बड़ी सिंपल सी बात है, दस हजार आ गया। तो वेटेड एवरेज सर आ जाएगा आपका बीस हजार। यानी अगर कोई कन्वर्टेबल डिबेंचर हो, कन्वर्टेबल प्रेफरेंस शेयर हो, तो उससे हमारा वेट में फर्क पड़ जाएगा। ये कन्वर्ट कब होता है मैटर ही नहीं करता सर, ठीक है ना, बस इतना पता होना चाहिए ये कौन सा है, कन्वर्टेबल है। तो सबसे पहले तो वेट में चेंजेस आया सर, प्रॉफिट में भी चेंज आएगा। क्यों सर? अगर ये डिबेंचर है तो डिबेंचर है तो इसका मतलब वेरी सिंपल, आप इसके ऊपर ब्याज पेमेंट कर रहे होगे सर। अगर ये डिबेंचर है तो इसके ऊपर आप क्या पेड कर रहे होगे, ब्याज। और एक लाख रुपए पे आपने ब्याज पेमेंट किया होगा कितने परसेंट, दस परसेंट। इसका मतलब सर दस हजार। और ये प्रॉफिट जो आया होगा वो आफ्टर ब्याज आया होगा, क्योंकि आपको याद हो ये वाला प्रॉफिट कौन सा प्रॉफिट लेते थे, तो ध्यान से देखिए मैंने पूरी डिटेल बताई थी, इसमें से इंटरेस्ट को माइनस करने के बाद लेते थे। आप जब ये अजम्पशन ले रहे हो कि सर फ्यूचर के अंदर ये मेरा डिबेंचर ही नहीं रहेगा, इक्विटी बन जाएगा, तो ये भी तो अजम्पशन लो कि फ्यूचर में इंटरेस्ट भी नहीं देना होगा। सीधी सी बात है, फ्यूचर में। अब मुद्दे की बात है सर, कितना इंटरेस्ट नहीं देना होगा, दस हजार। यानी फ्यूचर का आपका जो प्रॉफिट है वो बढ़ने वाला है। किससे बढ़ जाएगा, दस हजार। लेकिन और थोड़ा डिटेल सोचो सर, प्रॉफिट बढ़ेगा दस हजार, लेकिन मेरे पॉकेट में दस हजार नहीं आएगा, इसके प्रॉफिट के ऊपर टैक्स लग के तब प्रॉफिट आएगा, क्योंकि ये प्रॉफिट जो होता है हमेशा कौन सा प्रॉफिट होता है, आफ्टर टैक्स। तो बट ऑब्वियस है, अगर मैं बोलूं कि तीस परसेंट का टैक्स लगना है तो हमारे प्रॉफिट में इजाफा की बात करें तो मात्र सात हजार होना है, दस हजार से प्रॉफिट नहीं बढ़ेगा, क्योंकि आप इंटरेस्ट अगर वापस से एड ऑन करेंगे, और आप किसमें एड ऑन कर रहे हैं, आफ्टर टैक्स वाले पॉइंट में एड ऑन कर रहे हैं, तो सर जो प्रॉफिट बढ़ेगा वो भी कौन सा होना चाहिए, आफ्टर टैक्स वाला ही होना चाहिए। तो सीधी बात है, एक तो आपका डिनोमिनेटर और न्यूमरेटर, आपका एक डिनोमिनेटर में क्या होगा सर, फ्यूचर में कन्वर्ट होने वाले डिबेंचर को हम क्या मान लेंगे सर, इक्विटी, उसके हिसाब से देख लेंगे। दूसरा सर जो इंटरेस्ट है उस इंटरेस्ट को हम एड ऑन कर देंगे। सर कहां एड ऑन करोगे, अपने प्रॉफिट में, यानी अब आपका प्रॉफिट भी चेंज और आपका वेटेड एवरेज कैपिटल भी चेंज। उसके बाद जो आपका ईपीएस निकलेगा उसी को बोला जाता है डाइल्यूटेड इक्विटी ईपीएस, यानी earning per share. तो यहां पे अगर मैं डाइल्यूटेड ईपीएस निकालूं तो आपका जवाब क्या होगा सर, आपका जो प्रॉफिट हो जाएगा ना दस लाख हाँ के ना? प्रॉफिट ये हो जाएगा। सर चलो इसका फॉर्मूला बता देते हैं सर, कैसे होगा? Profit interest, sorry profit plus interest one minus में टी, ऐसे कुछ बता दिया जाता है, डिवाइडेड बाय वेटेड एवरेज। लो जी फॉर्मूला बन गया। अब सिंपल यही फॉर्मूला अप्लाई करो। प्रॉफिट कितना था? दस लाख। अब इंटरेस्ट प्लस कर देंगे, इसमें इंटरेस्ट कितना है? दस हजार, लेकिन वन माइनस टी करो पहले, इसमें वन माइनस टी, टी कितना है? तीस परसेंट, तो zero point three divided by weighted कितना है आपका आया था? बीस हजार, जो मेरे एग्जाम्पल में था। Now check कि आपका जो यहाँ पे प्रॉफिट निकल के आएगा वो कितना निकल के आएगा। अल्टीमेटली इसको जब आप सॉल्व करेंगे, इस कैटेगरी को जब आप इसको सॉल्व करेंगे तो सात हजार ही बन रहा है। आप देखोगे तो जब वन में से पॉइंट थ्री माइनस करोगे तो बचेगा पॉइंट सेवन, और पॉइंट सेवन को जब दस हजार से मल्टीप्लाई करोगे तो सात हजार ही बचेगा। तो सर ये आ गया दस लाख सात हजार डिवाइडेड बाय बीस हजार। तो अब देख लेते हैं sir, fifty point, that is diluted EPS. ये क्या है सर? सर डाइल्यूटेड तो कट है, कोई बात नहीं, बच्चे कह रहे हैं डाइल्यूटेड कट है सर, नहीं डाइल्यूटेड देखो कटा हुआ नहीं है, एक छोटा सा टॉपिक है, कर लेंगे तो कोई दिक्कत नहीं है, ठीक है। समझ में आया यहाँ तक? बस खत्म ही है, एक क्वेश्चन करेंगे खत्म हो जाएगा, एक क्वेश्चन टेन ईयर में डाला हुआ है, ठीक है ना। तो इसके अंदर मजे की बात क्या थी कि डाइल्यूटेड का मतलब क्या होता है सर, जो फ्यूचर में कन्वर्ट होने वाला डिबेंचर हो, शेयर्स हो, वो मान लेंगे कन्वर्ट हो गया, और, और जो वेटेड एवरेज हम डिवाइड करते हैं उसमें ऐड ऑन कर देंगे टाइम के हिसाब से। सेकंड थिंग, जो हमारा प्रॉफिट है वो बढ़ जाएगा, लेकिन प्रॉफिट कैसे बढ़ेगा? आफ्टर टैक्स के हिसाब से बढ़ जाएगा, और वो मान लेंगे हमारा क्या है, प्रॉफिट एक्चुअल लिया जाएगा, ठीक है। चलिए सवाल ही देख लेते हैं सीधा। इसके ऊपर मेरा एक और क्वेश्चन कराना है, इसके अंदर इसी में मैं ऐड ऑन करूंगा एक और क्वेश्चन। सवाल कहता है diluted EPS from the following particular earning share diluted company, particular net profit current year, current year का प्रॉफिट नंबर दे रखा है, अच्छा नेट प्रॉफिट करंट ईयर, आपका number of equity share outstanding, अब ये थोड़ा सा एरर है, थोड़ा मैं ठीक कर देता हूं। नेट प्रॉफिट आई थिंक होगा दो चार बीस लाख, और नंबर ऑफ शेयर्स जो होगा ना वो होगा हमारा दो चार छह दस लाख, ठीक है, ये मैंने लिख दिया। आगे कहता है इंटरेस्ट करंट ईयर का आफ्टर टैक्स, ये कुछ आगे पीछे हो गया क्वेश्चन शायद, किसी के पास है बुक? चलो बना देते हैं क्वेश्चन, नहीं तो ठीक है ठीक है ठीक है, कोई एरर नहीं है, ठीक है, देख लीजिए। कहता है इंटरेस्ट एक्सपेंस करंट ईयर का टैक्स रेट उस इंटरेस्ट के ऊपर लगना है तीस परसेंट, नंबर ऑफ दस हजार twelve percent convertible debenture hundred rupees each, debenture convertible eight equity share. कहता है डिबेंचर को हम कन्वर्ट कर देंगे, हर एक डिबेंचर को आठ इक्विटी शेयर में कन्वर्ट कर दिया जाएगा, ठीक है। डाइल्यूटेड ईपीएस, अब सर यहाँ पे इंटरेस्ट बताया नहीं है तो आप मान के चलो पूरे साल, कहता है ना करंट ईयर है तो यानी पूरे साल का है। तो सबसे पहले हम यहाँ पे प्रॉफिट फाइंड कर लेते हैं। तो सर प्रॉफिट जो दे रखा था वो दे रखा था हमें बीस लाख, इसमें प्लस कर दोगे क्या सर आप, प्लस क्या कर दोगे, या मैं इसको सीधा कर देता हूं, डाइल्यूटेड ईपीएस प्रॉफिट प्लस में interest one minus T divided by weighted average equity share. Sir profit कितने हैं? बीस लाख। इंटरेस्ट क्या आएगा, इंटरेस्ट निकाल लेते हैं। देखिए डिबेंचर जो है आपका दस हजार डिबेंचर है, कितने हमारे दस हजार डिबेंचर, और दस हजार डिबेंचर गुना में सौ रुपए, तो आपका पैसा हो गया यहाँ पे दस लाख रुपए, दस लाख रुपए, ठीक है। अब दस लाख पे बारह परसेंट ब्याज निकालोगे, दैट इज आपका एक लाख बीस हजार का इंटरेस्ट है। तो आप यहाँ पे लोगे एक लाख बीस हजार इंटरेस्ट और वन माइनस टी ब्रैकेट में, ब्रैकेट में वन माइनस टी, वन माइनस टी, टी क्या है sir? Thirty percent, zero point three divided by number करोगे तो पहले से पुराना नंबर तो हमारा दस लाख चल ही रहा है, प्लस में अब दस हजार है, कहता है हर एक के बदले हम आठ इक्विटी दे देंगे। हर एक के बदले कितने इक्विटी दे देंगे? आठ। तो दस हजार कन्वर्टेबल डिबेंचर को आठ इक्विटी माने अस्सी हजार, समझो, ठीक है, क्योंकि पूरे करंट ईयर की बात कर रहा है तो इसको अगर आप ट्वेल्व बाय ट्वेल्व भी करोगे तो वही डिजिट आएगा, तो मैं इसको वेट नहीं दे रहा, मान के चल रहा हूं वही आ जाएगा। ऊपर क्या आ जाएगा आपका एटी फोर थाउजेंड सात, एटी फोर, तो बीस लाख ज्यादा लिख गया एक zero, eighty four thousand divided by दस लाख अस्सी हजार, करिए क्या आता है वन पॉइंट नाइन टू। ये आ गया हमारा डाइल्यूटेड इक्विटी शेयर। इस तरीके के क्वेश्चन में ध्यान दीजिए, इस तरीके के क्वेश्चन में एक ट्विस्ट रहता है। क्या ट्विस्ट रहता है सर इस क्वेश्चन में? आपको इंटरेस्ट का अमाउंट निकाल के दे देता है। सपोज करो मैं यहां दे देता इंटरेस्ट अस्सी हजार, ध्यान देना बहुत इंपॉर्टेंट पॉइंट है, और क्वेश्चन इस टाइप का सीए में तो कई बार पूछा जा चुका है, हर बार मतलब टॉपिक ही रहता है कि यही पूछना है। अगर इंटरेस्ट आपको अस्सी हजार दे दिया, इंटरेस्ट कितना दे दिया आपको? अस्सी हजार, तो अब आपका अस्सी हजार का मतलब सर ये इंटरेस्ट है कितने रेट के हिसाब से? बारह परसेंट, और पूरे साल का अगर इंटरेस्ट देखा जाए तो होगा कितना? तो इस अस्सी हजार से आपको अंदाजा लगाना पड़ेगा कि आपका कितने महीने तक कन्वर्टेबल डिबेंचर रहा। तो कैसे निकालेंगे सर? आपका अस्सी हजार है और कितना होना चाहिए? एक बीस, तो इसको डिवाइड करके आप मंथ निकाल लेंगे। कैसे निकलेगा सर? अस्सी, अस्सी बीस चालीस, हम्म, आठ महीने।
देखिए आपका टाइम निकालने का फॉर्मूला इंपॉर्टेंट पॉइंट करवा रहा हूं, लिख लीजिएगा। टाइम सर इंपॉर्टेंट पॉइंट है। टाइम कैसे निकालेंगे? Interest divided by total interest into में ट्वेल्व, ठीक है। इसको सॉल्व करें तो ये आएगा एट मंथ। सर अगर आपका इंटरेस्ट एट मंथ का है तो जब डाइल्यूटेड आपने निकाला था तो मैं क्वेश्चन में ऐड करके बता रहा हूं, इसको भी क्या करना पड़ेगा, कहानी समझ रहे हो क्या बदल जाएगा? यानी अगर उसने इंटरेस्ट दे दिया तो सबसे पहले आपको चेक करना है कि सर ये इंटरेस्ट बारह महीने का है भी या नहीं है। अगर बारह महीने का नहीं है तो जो कन्वर्टेबल वाला आपका पार्ट है वो उसी महीने के हिसाब से वेट निकालना पड़ेगा। इस वाले सवाल में तो बोल दिया था करंट ईयर, यानी पूरे साल ही रहा होगा, इसलिए हमने इसको डिवाइड नहीं किया। क्लियर है पॉइंट? ये ये पॉइंट क्लियर है, इसे हटा देते हैं, ठीक है। तो इस जो पॉइंट मैंने लिखा है इसे रजिस्टर पे अलग से भी नोट करिएगा। तो हमारा जो ईपीएस वाला पॉइंट था ये पूरा का पूरा चैप्टर खत्म हो जाता है। एक बार टेन ईयर में भी नजर मार लेते हैं। वैसे लास्ट क्लास में देख लिया था क्या टेन ईयर हमने? Corporate account, ten year programme, EPS EPS. देखिए लास्ट क्लास में हमने क्या देखा था, क्वेश्चन हो गए थे ये वाले। मैं डायल्यूटेड पे आ जाता हूं, इसमें डायल्यूटेड में क्या कराया है, ये सेम ही क्वेश्चन था। इसमें एक इंटरेस्ट एक्सपेंस देता है आपका कितने का, तीन लाख साठ हजार। अगर आप देखते हैं तो ठीक है सेम ही है। इस क्वेश्चन में होमवर्क में रहेगा, मैं समझा देता हूं ये क्वेश्चन, एक बार ध्यान दीजिएगा आप। सर क्वेश्चन में क्या है, आपको करंट ईयर का प्रॉफिट पता है, नंबर ऑफ शेयर्स आउटस्टैंडिंग पता है, नंबर ऑफ शेयर्स, इसके बाद अर्निंग, बेसिक अर्निंग पता है। सर बेसिक अर्निंग का कोई रोल होता नहीं बेसिकली, आप निकालना चाहते हो इससे तो प्रॉफिट निकाला जा सकता है। आपका कन्वर्टेबल डिबेंचर है, ये कितने हैं सर, तीन छह एक करोड़, यानी आपका साल का इंटरेस्ट जो बनेगा वो बारह लाख रुपए बनेगा। कहता है इंटरेस्ट फॉर करंट ईयर भी दे दिया निकाल के, और क्या चाहिए, यानी पूरे साल का ही है, और उसके ऊपर टैक्स निकाल के दे रहा है, तो टैक्स का कोई काम ही नहीं है सर, वो तो हम वैसे भी वन माइनस टी करने के बाद टैक्स निकल जाता है। बस ये बताना चाहता है साहब आप प्रॉफिट में ना आठ लाख चालीस हजार जोड़िए, ये टैक्स को घटा के जोड़िए, बस ये बताने चाहता है आपको। तो आपका प्रॉफिट में जुड़ जाएगा आठ चालीस। कन्वर्टेबल डिबेंचर कितना है, ten rupees each equity share, ten rupees each देखा जाए तो एक करोड़ को दस से डिवाइड करोगे तो दस लाख इक्विटी शेयर कैपिटल आ जाएंगे, और पहले से ही हमारे पास पचास लाख इक्विटी शेयर है, टोटल कितने हो गए एक करोड़, और प्रॉफिट आ जाएगा दस लाख चौरासी हजार, तो दस लाख चौरासी हजार को हम एक करोड़ से डिवाइड कर देंगे, हमारा आंसर आ जाएगा। तो आप यहाँ पे भी देखोगे दस लाख सॉरी पचास और दस साठ लाख हो गया, तो इसको डिवाइड कर दिया तो आंसर आ गया। ठीक है, ये वाला भी हो जाएगा आपका पॉइंट। तो यहां तक था हमारा ये चैप्टर।